अस्सलाम वालेकुम, मैं Jameel Farooqui हूं, आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर, जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। बिफरा सुनामी, बिफरे सुनामी से पंजाब सरकार लरसती हुई नजर आती है। ऐसा लगता है कि कांपें टांग चुकी हैं, खास तौर पर जो काफिले केपीके से पंजाब की तरफ रवां दवां हैं, पिंडी की तरफ यानी liaqat bagh की जानिब, वो ट्रिमेंडस है। यह भी मैं आपको बता दूं कि liaqat bagh को बाकायदा सील तो कर दिया गया है, पिंडी पूरा कंटेनर से सील कर दिया गया है, लेकिन पब्लिक अब भी मौजूद है और पब्लिक इमरान खान की कॉल के ऊपर बाहर निकल चुकी हुई है। आज सारा दिन जो विजुअल शेयर किए जाते रहे, शुरू में भी आपने मुलाहिज़ा कर लिया, अली अमीन गंडापुर के साथ लाखों की तादाद में एक बड़ा मजमा है जिसमें हजारों गाड़ियां भी शामिल हैं और उनके ऊपर भी शैलिंग हुई है। ना सिर्फ उनके ऊपर शैलिंग हुई है, आजम स्वाति के काफिले के ऊपर शैलिंग हुई है, बल्कि इस वक्त अटक मैदान जंग बना हुआ है। दूसरी तरफ हुकूमत जो समझती है कि नाकाम एहतजाज है, नाकाम जलसे हैं, कुछ नहीं कर रहे इमरान खान साहब, उनकी कॉल जो है वो पागलपन का मुजाहरा है, हुकूमत समझ रही है, लेकिन बौखलाहट उनकी ऐसी है कि हर दो घंटे के बाद कोई ना कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, कोई ना कोई स्टेटमेंट जारी कर रहा है और कोई ना कोई वावेला मचा रहा है। आज की डिटेल्स क्या है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, लेटेस्ट अपडेट्स के साथ। आपको पता है मैराथन भाई करता है, लेटेस्ट अपडेट्स के साथ ये vlog होने जा रहा है, इसलिए गुजारिश है कि वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। अगर सब्सक्राइब कर लिया वेल एंड गुड, नहीं किया कर लीजिए, और वीडियो के चेक मार्क ऑन कर लीजिए, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स, ज्यादा से ज्यादा लाइक्स, ज्यादा से ज्यादा शेयर्स, ताकि फायरवॉल यानी मिस फाइबर वॉल यानी मिस फाइबर ग्लास यानी चश्मे वाली डॉल्फिन, अंधी डॉल्फिन, गंदी डॉल्फिन, गलीज डॉल्फिन वाला मामला ठीक हो सके। WhatsApp channel का link it's always there in the description of the video, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। नोटिफिकेशन अगर यूट्यूब पर नहीं मिलता वहां मिल जाया करेगा। टॉप स्टोरी, बिफरा सुनामी, बिफरे सुनामी से पंजाब सरकार की कांपें टांग गई हैं। बिफरे सुनामी से पंजाब सरकार लरसती हुई नजर आ रही है और अगर ये लर्जा तारी ना हो तो बार बार जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं वो ना हो। इस वक्त अली अमीन गंडापुर अटक से आगे आ चुके हैं, उनके साथ लाखों की तादाद में लोग हैं, हजारों नहीं लाखों की तादाद में लोग हैं, हजारों गाड़ियां हैं। शुरू में आपने छोटा सा एक वीडियो ग्लिम्प्स मुलाहिज़ा कर लिया, मैं ज्यादा नहीं दिखा सकता, कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकती है, लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट है। लाखों की तादाद में लोग अटक पुल के ऊपर अभी ताज़ा तरीन इत्तलात हैं, ताज़ा तरीन, जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे हो सकता है इसमें कोई और डेवलपमेंट भी आ चुकी हो। अटक पुल के करीब अली अमीन गंडापुर साहब के काफिले के ऊपर शेलिंग हुई है और फिर वो उस शेलिंग से बचने के लिए फ्रंट पर आ गए और उन्होंने रुकावटें वहां से हटाना शुरू कर दी हैं। तो वो पीछे नहीं गए, वो अपने कंटेनर में जाकर छुप कर नहीं बैठे। इत्तलात यह है कि वो फ्रंट पर आ गए। Likewise was the case with Azam Swati's काफिला। उनका काफिला जैसे ही अटक पुल के ऊपर आया, आ, पंजाब सरकार की जानिब से, पंजाब पुलिस की जानिब से शदीद शेलिंग की गई और उस काफिले को डिस्पर्स करने की पूरी पूरी कोशिश की गई। इन तमाम फस्ताई हरबों के बावजूद liaqat bagh के अतराफ हजारों की तादाद में पुलिस वालों के जुड़े होने और ताले लगे होने के बावजूद, खारदार तारों और कंटेनर्स के बावजूद दर्जनों इलाकों के अंदर जो है हजारों की तादाद में लोग जमा हुए हुए हैं और वो कैदी नंबर 804 के हक में नारे लगा रहे हैं। नेशनल मीडिया सुन बटा सन्नाटा हुआ हुआ है। कौमी बिकाऊ मीडिया के ऊपर एक भी खबर नहीं चल रही। हालात इतने मुश्किल हैं कौमी बिकाऊ मीडिया के, के वो, वो, वो दिखा रहा है जो देखा जाया जाना चाह रहा है। जो हरकतें इस वक्त पंजाब सरकार की और बाकी लोगों की हैं वो हरकतें हैं तो डोनट्स खाने वाली, लेकिन इसके बावजूद जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो मैं आप तक शेयर कर रहा था। उज़्मा बुखारी साहबा के कुछ पॉइंटर्स हैं, मैं शामिल इसलिए करना चाह रहा हूं ताकि आप कंपैरेटिव एनालिसिस जरूर कर सकें कि चेक कीजिए कि एक तरफ पब्लिक है जो अपने हक के लिए निकलना चाह रही है, मुजव्वज़ा गैर आईनी तरामीम के खिलाफ आर्टिकल 804 की करारदाद पास कराना चाह रही है पब्लिक से। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? यानी दफा 144 में दफा 804 नाफिज करना चाह रही है, आईनी मुजव्वज़ा तरामीम के ऊपर आर्टिकल 804 की करारदाद मंजूर कराना चाह रही है, उसको रोकने के लिए फस्ताई हरबे इस्तेमाल हो रहे हैं। तो वो फस्ताई हरबे इस्तेमाल करते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी हो रही हैं, बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हैं, उसे लग रहा है कि कहां पे टांग गई है। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या पॉइंटर्स हैं ये गोश गुजार करना चाहता हूं। वैसे मैंने कभी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी, आपके लिए आज मैं ये इंपॉर्टेंस दे रहा हूं क्योंकि लेटेस्ट अपडेट्स हैं। उज़्मा बुखारी कहती हैं वजीर आला यानी मरियम नवाज शरीफ साहिबा, जिनके मुतालिक उमूमी राय यह है कि वो फॉर्म सैंतालीस की वजीर वजीर आला है, बनना बनता नहीं था उनका वजीर आला बनना, उसके ऊपर वो कमेंट करती हैं कि वजीर आला की साफ हिदायत है, किसी ने कानून तोड़ा तो वो बच नहीं सकता। जो कानून तोड़ के खुद पार्लियामान के अंदर बैठे हुए हैं वो ये कह रहे हैं कि किसी ने कानून तोड़ा तो वो बच नहीं सकता। यार या अल्लाह, बंदा क्या कर सकता है इसके ऊपर। आगे जी कहती हैं ये दहशतगर्दों की तरह आ रहे हैं, सियासी जमातें क्या ऐसे जलसा करती हैं? तो आप जलसा करने की इजाजत दे दो, खोल दो ना, खोल दो ना liaqat bagh को भाई, मसला ही खत्म हो जाएगा। प्रॉब्लम क्या है? liaqat bagh को खोल दो, दस लाख लोग जमा हो जाएंगे। प्रॉब्लम क्या है जब आपने करनी अपनी है भाई, खत्म हो गई बात, नहीं करना। ये दहशतगर्दों की तरह आ रहे हैं, सियासी जमातें क्या ऐसे जलसा करती हैं? इंतशार पसंद गंडापुर पंजाब पर लश्कर कशी करने आ रहा है, हमें अपने सूबे का तहफ़्फ़ुज़ करना आता है, हमारे बच्चे PTI का ईंधन बनने के लिए नहीं है।
यानी <laughs> PTI के बच्चे आपका ईंधन बनने के लिए हैं, हैं? ये तो पिछले दो साल से हो रहा है। मतलब समझ नहीं आती यार, हमारे बच्चे PTI का ईंधन बनने के लिए कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो? पंजाब पुलिस को गंडापुर जैसे लोगों का इलाज करना अच्छे से आता है। भाई अगले ने तो <laughs> लाहौर के अंदर हॉस्पिटल खोल रखा है, उधर इलाज करा ले, वहां वहां कोई इलाज नहीं कराता। तो बहरहाल बड़ी डिटेल में इन सब ने बातचीत की है। अभी थोड़ी देर पहले तलाल चौधरी आए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए, देखिए ना, एक करता है फिर दूसरा आ जाता है। तलाल चौधरी है, उन्होंने कहा चंद अनासर इदारों के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं। तलाल चौधरी गालम गलोच की सियासत अब नहीं चलेगी, ये वो कह रहे हैं जिनका तुर्रा इम्तियाज ही यही है, वो कह रहे हैं। अब फिर कहते हैं PTI वाले हालात खराब करना चाहते हैं, तो भाई आप हालात ठीक रखो, वीपीएन बंद कर दो, डायरेक्ट ट्विटर इस्तेमाल करने दो, इंटरनेट की स्पीड स्लो ना करो, डायरेक्ट लोगों को इंटरनेट यूज कर लेने दो। और इसके अलावा पुलिस की भारी नफरी तैनात करने की जरूरत नहीं, उनको जलसा करना है जलसा कर लेने दो, या एहतजाज करना है एहतजाज कर लेने दो, बात खत्म हो गई। आप रियासत से कोई टक्कर तो नहीं ले सकता यार, रियासत लोगों के पास बंदूकें थोड़ी होती हैं, रियासत रियासत होती है, रियासत बड़े दिल का मुजाहरा करती है, हुकूमत बड़े दिल का मुजाहरा। बहरहाल नहीं हो, वो कहते हैं PTI वाले चाहते हैं तसादुम हो और लाशें गिरें। कौन चाहता है तसादुम हो इस वक्त? तो अपेरेंटली तो साफ नजर आ रहा है कि कौन चाहता है तसादुम। इस वक्त liaqat bagh अंडरपास rawalpindi के मनाजिर, PTI के वर्कर्स बड़ी तादाद वहां पर जमा हो चुके हैं। पुलिस की शेलिंग जारी है और ताज़ा इत्तलात के मुताबिक शेल खत्म हो गए हैं और नए शेल मंगवाए जा रहे हैं। और आपको पता है इस शेलिंग के ऊपर भी करोड़ों रुपया लग जाएगा जो पुलिस ये शो करेगी, वो हमें पता है किस तरह ये चीजें हुआ करती हैं। पिंडी पुलिस जो है वो PTI के लोगों को अभी तक रोकने में नाकाम दिखाई देती है, रेंजर्स भी ऑलरेडी मौजूद है, लेकिन PTI वर्कर्स बड़ी तादाद में liaqat bagh के करीब पहुंच चुके हैं और शेलिंग से बचाव की तमाम तर तैयारियों के साथ वर्कर्स पहुंचे हुए हैं। देखें, किसी भी चीज का, किसी भी प्रॉब्लम का एक सैचुरेशन पॉइंट होता है। मेरे ख्याल में ये सैचुरेशन पॉइंट से अब मामला आगे निकल चुका है। आप जलसा करने दें, एहतजाज करने दें, प्रोटेस्ट करने दें, हर दो दिन बाद करने दें यार। गवर्नमेंट आपने बनाई हुई है, बैठे हुए हैं एसी कमरों में, चिल करें जब तक चलती है इसको चलाएं, बात खत्म हो गई। कवानीन आपने वो पास कराने हैं जो आपकी मर्जी है, आईन आपने अपनी मर्जी के पास करवाने हैं, तो फिर लोगों को कम से कम ये दिल की भड़ास निकालने का हक तो दे। इसके ऊपर बहुत सारे लोग ट्वीट्स कर रहे हैं। उससे पहले मैं अली अमीन गंडापुर की आज के वेलर के ऊपर कमेंट जरूर करना चाहूंगा। देखें, अली अमीन गंडापुर साहब की ठीक ठाक सरजनिश हुई है, कप्तान ने उन्हें ठीक ठाक रगड़ के रख दिया लास्ट मीटिंग में। मैंने उसके ऊपर एक vlog भी किया था और कहा है कि आपको लेट होने की अब कोई इजाजत नहीं है। आपकी सरकार जाती है जाए, आपकी काबीना जाती है जाए, चुप करके मेहरबानी करके पब्लिक के सेंटिमेंट के साथ ना खेलें। वो जब कॉल दी जाए उस वक्त निकलें, गवर्नर राज लगता है लगे और ना रोकें। और आज अली अमीन गंडापुर ने वो चीज दिखा दी है, पब्लिक शायद यही देखना चाहती थी। इस वक्त लाखों का मजमा उनका उनके पीछे है, काफिला उनके पीछे है। कुछ हमारे सहाफ़ी बरादरी है, उन्होंने इसके ऊपर ट्वीट्स किए हैं और बातें की हैं, मैं उनका नाम लेता। इमरान रियाज खान ने इसे तारीख का सबसे बड़ा प्रोटेस्ट करार दिया है। पच्चीस पच्चीस मई के बाद उस वक्त का सबसे बड़ा प्रोटेस्ट है जिसमें लोग शेलिंग, आंसू गैस की शेलिंग और फिर हवाई फायर इसको बर्दाश्त कर रहे हैं। इसी तरह से समी इब्राहिम साहब भी ये कहते हैं कि इससे बेहतरीन जो है वो पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं हो सकती थी PTI की जानिब से। पुरअमन रहने की पूरी कोशिश की गई, लेकिन अब रियासत अगर ये कर रही है तो फिर उस जवाब में अगले क्या करें। समी इब्राहिम साहब कहते हैं। Hamid Mir साहब ने इस सारे इवेंट के ऊपर, लाहौर के जलसे के ऊपर और ओवरऑल तमाम सिचुएशन के ऊपर अभी तक कोई कमेंट नहीं किया, मेरी नज़र से नहीं गुजरा, ना टीवी के ऊपर ना इधर उधर। टीवी तो वैसे गुंग हुआ हुआ है ना, गुंगा बना हुआ है, गुंगा बहरा, सुन बने सन्नाटा, टीवी को छोड़ दें आप, ट्वीट ट्वीट नहीं हुए। Sabir Shakir साहब इसे, Sabir Shakir साहब कहते हैं कि पिंडी सरकार बौखला गई है, पिंडी सरकार बौखला, वो ये कहते हैं। सनम जावेद अपने काफिलों के साथ निकल पड़ी हैं, रास्तों में हैं, जहां रुक रही हैं वहां जलसा है। जरताज गुल जहां रुक रही हैं वहां जलसा है, वहां अपने तरीके के साथ इसको प्रोटेस्ट को लीड कर रहे हैं। Dr Shahbaz Gill कहते हैं कि इससे बेहतरीन एक्टिविटी पॉलिटिकल हो नहीं सकती थी, लेकिन सरकार ने बौखलाहट का इजारा मुजाहरा करते हुए शेलिंग से काम लिया, जो कि अफसोसनाक है। तो ओवरऑल जो पाकिस्तान की जो सिचुएशन है उसके ऊपर मैं डेली एक या दो Vlogs करता हूँ, ये मेरा तीसरा vlog है और शाम तक अगर कोई और बड़ी डेवलपमेंट हुई तो एक मतलब फिर हाजिर हूँ। Vlog से इतना ही, साथ साथ ये कहता चलूंगा सरकार को, भाई कैसे कर लेते हो यार, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।